बेहद स्वागत है जी सभी स्टूडेंट्स का। आज एक बार फिर USA का बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जसमीत भाटिया जी पिछले लगभग 20 वर्षों से USA के लिए स्टूडेंट्स को एडवाइस कर रहे हैं और बहुत बड़ी संख्या में इन्होंने USA में स्टूडेंट्स को गाइड करके भेजा है। और USA की ख़ास बात यह है कि जीआईसी की ज़रूरत नहीं है कनाडा की तरह, और स्टूडेंट्स को अपने एक्सपेंस अर्न करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। आज जब यूके की बात करें, यहाँ पर क्राइसिस है, कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को दिक्कत है, तो USA ऐसी डेस्टिनेशन है यहाँ पर स्टूडेंट अपनी फ़ीस निकाल सकता है। और USA में ऑफिशियली फ़ीस आफ्टर visa है, तो जब आपका visa आ गया उसके बाद फ़ीस जानी है और आप वहाँ अपनी फ़ीस निकाल सकते हैं। काम क्या इजीली मिलते हैं, ये तमाम टॉपिक आज जसमीत जी से शेयर करेंगे। जसमीत जी आपका स्वागत है sir.
Hello everyone.
Thank you. So Jasmeet ji, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, लैंडमार्क इमिग्रेशन के चीफ हैं और बहुत बड़ा इनको एक्सपीरियंस है। जसमीत जी, USA का visa आ गया, visa आने के बाद का प्रोसेस क्या है Student का, कितने दिनों में Student USA जा सकता है और क्या उसको आसानी से वहाँ काम मिलता है? आज सबसे बड़ा सवाल यही है।
सो सो USA स्टूडेंट्स जो जा रहे हैं उनका एक तो feedback is really really positive. So अगर मैं बात करूं कि USA से आज तक ये कंप्लेंट कभी नहीं आई कि हमें काम नहीं मिला। सो दैट मीन्स कि there is lot of work in USA. Secondly बात करते हैं कि जब visa से पहले से, यस आपने एक बहुत अच्छा यूज़ किया वर्ड जो मुझे बहुत पसंद आया सुरिंदर जी की, ऑफिशियली आफ्टर visa है। सो, हमने कनाडा को चाहे आफ्टर visa बना तो दिया है पर ऑफिशियली आफ्टर visa कनाडा नहीं है। सो USA में जो ट्यूशन फीस है वो ऑफिशियली आफ्टर visa है। अगर आपका visa लगता है तो आपने ट्यूशन फीस देनी है, नहीं तो आपने ट्यूशन फीस नहीं देनी है। सेकेंडली, ट्यूशन फीस देने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, बिकॉज सी आप पहली बार यूएस ट्रैवल कर रहे हैं। सो जब आप यूएस ट्रैवल करते हैं तो वहाँ पे कस्टम बॉर्डर सिक्योरिटी ऑफिसर होता है, सो सीबीएसए होती है वहाँ पे। तो वो जब आप वहाँ पहुँचते हैं, अगर आपके फेस पे है या बहुत डरे हुए हैं, वो आपसे क्वेश्चंस पूछते हैं कि वाई, सपोज आपकी यूनिवर्सिटी थी कैलिफोर्निया में पर आपका रिश्तेदार रहता है न्यूयॉर्क में और आपने टिकट कराई न्यूयॉर्क की और आप न्यूयॉर्क चले गए। आपको हैरानी होगी सुन के कि न्यूयॉर्क और कैलिफोर्निया में सेवन आवर्स की फ़्लाइट चाहिए, यानी कि जितनी देर में हम यूके या पेरिस पहुंच सकते हैं इंडिया से, उतना डिस्टेंस है न्यूयॉर्क और कैलिफोर्निया में। सो, आप न्यूयॉर्क आ गए, मेरे साथ हो चुका है ऐसा। तो न्यूयॉर्क में बच्चा पहुंचा और जो कस्टम बॉर्डर पे ऑफिसर था उसने पूछा कि your university is in L A, Los Angeles, Irvine County, why have you come to New York? So student के पास कुछ आंसर नहीं था। उसने बोला कि मैं अपने रिलेटिव से मिलने आया हूँ। सो उन्होंने पूछा you are your studies are starting in next five days, how will you cope up with your studies? So student डर गया, तो उन्होंने फिर उसकी पूरी इंटरव्यू की और Student को एयरपोर्ट बॉर्डर से डिपोर्ट कर दिया क्योंकि बच्चे के पास सफिशिएंट डॉक्यूमेंट्स नहीं थे। So students, it can be really really sometimes confusing itself जब हमको visa की पूरी नॉलेज नहीं होती, visa को कैसे समझना है, क्या क्वेश्चंस आंसर करने हैं। तो जब आप किसी भी शहर जा रहे हैं, आपके पास डायरेक्ट फ्लाइट उस जगह की होनी चाहिए जहां पे आप पढ़ने जा रहे हैं। सेकेंडली, आप ट्यूशन फीस पे करके जाएंगे तो अगर आप कहीं अटक जाते हैं तो वो आपके लिए एक बहुत ही सॉलिड पॉइंट होगा कि आप ट्यूशन फीस पे करके आए हैं। तो उस Student ने ट्यूशन फीस पे नहीं की थी, तभी वो न्यूयॉर्क में जाके फंस गया। अगर वो Student फीस पे करके आता तो मेरे को नहीं लगता कि उसको वहाँ से भी वो उसके पास होता है कि I have paid my fees for the university, I will be joining in next five days and I have come here to meet my relative, और मेरे पास न्यूयॉर्क टू कैलिफोर्निया की टिकट भी बुक है, तो वो बच्चे के पास टिकट भी बुक नहीं थी। So it it is really really tricky. ये आफ्टर visa भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये चीज़ें जानना और ये चीज़ों का ख्याल रखना। So you should pay your tuition fees, you should book your ticket to the destination जहाँ पे आपका कॉलेज या यूनिवर्सिटी है। You should carry all the proofs with you when you are going to enter other country, जैसे कि all academic documents, all uh, IELTS documents, all admission related documents, all docu- financial documents, and you should have confidence to answer any question which can be asked by the CBSA officer. So students, फिर बात कर लेते हैं सर वर्क की। जैसे आपने कहा कि काम uh, मिलता है कि नहीं मिलता या काम स्टूडेंट्स कैसे करते हैं। सो, स्टूडेंट्स को ज़रूरत होती है एक सीपीटी की। अगर वो लीगली काम करते हैं तो that is curriculum practical training, and then वो करिकुलम प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की परमिशन लेके USA में काम कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आई फील कि USA is one of the top destinations for students to study and get exposure which they can't get anywhere. So if you want to apply for USA study visa, Landmark Immigration is AIRC certified, that is American International Recruitment certified, and you can visit our nearest office and you can check our name on AIRC website also. So बहुत ही एक रिकग्निशन है एजेंसी के लिए AIRC होना। सो आप हमारे नियरेस्ट ऑफिस पहुंचें और अपनी प्रॉपर काउंसलिंग लें USA study visa के लिए।
चलिए, बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमारे साथ जसमीत जी ने शेयर किया। आप मार्च इनटेक के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। स्क्रीन पे नंबर है nine zero four one three nine zero four one two. आप इस नंबर पे फ़ोन करें और जसमीत जी की टीम के साथ अपॉइंटमेंट बनाएं। आप ऑनलाइन भी अपनी एप्लीकेशन मूव कर सकते हैं। Thank you so much.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me.